घबराइए नहीं, ये राजनीतिक मंच नहीं है और मैं कोई राजनीतिक भाषण नहीं दूंगा। हालांकि मैं व्यक्ति राजनीतिक हूं और मैं कोई भी बात बोलता हूं उसमें लोग राजनीति ढूंढ लेते हैं। तो जैसे अभी राजस्थान युवा बोर्ड के अध्यक्ष ने कहा कि सब जगह हॉस्टल बनेगा, विवेकानंद जी के नाम से हर जिले में बनेगा। तो अगर मैं ये कह दूं कि भारत सरकार ने हॉस्टल्स के ऊपर 18% का जीएसटी लगा दिया है, तो अपने आप इसमें राजनीति हो जाएगी। लेकिन मेरा मानना है कि यूथ होने का मतलब यही होता है। अंग्रेजी का एक फ्रेज है, age is number, young is feeling. Age जो है अपने आप में एक संख्या है और युवा होना एक एहसास है। और युवा होने का एहसास क्या होता है? वो ऐड आप लोग सुने हैं ना, ये दिल मांगे मोर। युवा होने का एहसास ये होता है कि कम में हमारा काम चलता नहीं है, हम सर्दी भी ज़्यादा महसूस करते हैं और गर्मी भी ज़्यादा महसूस करते हैं। पीछे हमारे कुछ साथी लोग जो हैं वो पंखा हिला रहे हैं, उनको गर्मी लग रही होगी। ये, ये नौजवान होने का लक्षण है कि हम यूं ही जो है आपकी बात नहीं मान लेंगे। ठीक है, आपने मंच सजा दिया है, कार्यक्रम है, बड़े-बड़े लोग हैं, लेकिन आपकी बात को हम यूं ही नहीं मान लेंगे। अनुशासन तब तक ही रचनात्मक होता है जब तक वह व्यक्ति को गुलाम न बनाता हो। अनुशासन के नाम पे अगर इंसान को गुलाम बनाया जाना शुरू कर दिया जाए, आपने घोड़े के आंख पे वो चश्मा देखा है? वो रेबन का गोगल्स नहीं है, वो घोड़े को बेसिकली गधा बनाने के लिए लगाया जाता है। तो हम यूथ की जब बात करते हैं, यूथ का मतलब क्या होता है? यूथ का मतलब होता है कि हम हर चीज को क्रिटिकली देखेंगे। आप बड़े हैं, आपने कह दिया तो हम मान लें, ऐसा नहीं होगा। यूथ होने का मतलब यह है कि हम हर चीज ज्यादा महसूस करते हैं। अगर हमारे आसपास किसी इंसान के साथ उसके कपड़े के चलते, उसके जो है प्रेम करने के चलते, उसके खाने के चलते, उसकी जन्म किस गर्भ से हुआ है, इसके चलते अगर उसके साथ कोई अत्याचार हो रहा है, अगर हम चुप हो गए तो मान लीजिए कि आप नौजवान नहीं हैं, चाहे आपका एज कुछ भी हो। और अगर हमने आवाज उठाई तो हम नौजवान हैं, चाहे हमारा एज कुछ भी हो। अपने आसपास होने वाले अत्याचारों को महसूस करना। हम ये नहीं कह रहे हैं कि सिर्फ जो है नकारात्मक चीजों को देखेंगे, हमने कहा क्रिटिकली देखेंगे। क्रिटिकली देखने का मतलब सिर्फ नकारात्मक देखना नहीं होता है। क्रिटिकली देखने का मतलब होता है कि नकारात्मकता भी देखेंगे जब खाली सकारात्मकता की बात हो रही होगी, और सकारात्मकता भी देखेंगे जब सिर्फ नकारात्मकता की बात हो रही होगी। आलोचना का मतलब होता है पूरी आंख से किसी चीज को देखना। हम अगर नौजवान हैं तो हमको अपने समाज की, राजनीति की, व्यवस्था की, उसका मूल्यांकन करना चाहिए और यह सोचना चाहिए कि नौजवान होने का मतलब होता है पुरानी पीढ़ी की जो अच्छी चीजें हैं, परंपरा के तौर पे, गौरवशाली परंपरा के तौर पे उसको आगे बढ़ाएंगे, और जो चीजें अप्रासंगिक हो गई है, नौजवान होने के दम पर उसको चैलेंज करेंगे। अगर वो गलत है तो उसको गलत बोलेंगे, अगर सही है तो उसको सही बोलेंगे। अगर कोई चीज सही है तो उसको लेकर के आगे बढ़ेंगे। यह जो नवीन युवा नीति आपके सामने आज प्रस्तुत की जा रही है, मैंने आपको पहले ही कहा, राजस्थान कई मामलों में पहला हो जाता है। आप युवा नीति बनाने के मामले में भी पहले हो गए हैं। इसके लिए मैं यूथ बोर्ड को और आप सभी राजस्थान के हमारे प्यारे नौजवानों को बधाई देता हूं। साथ ही साथ जो मेरा अपना एक अनुभव है नौजवान होने के चलते, हालांकि आपने जो एज ग्रुप लिया है 15 से 29, उसमें हम बाहर हो गए हैं, लेकिन मैं महसूस करता हूं कि इस देश के अंदर जो नौजवान पीढ़ी है उसके सामने कई तरह के चैलेंजेज हैं। चैलेंजेज हैं कि कैसे वो पहले स्किल को सीखें, एजुकेशन को प्राप्त करें, फिर जो स्किल और एजुकेशन उन्होंने सीखा है उसके आधार पे उनको रोजगार मिले, और रोजगार जब मिले तो ना सिर्फ अपना बल्कि देश और प्रदेश के बेहत-, बेहतरीकरण में वो अपना कैसे योगदान कर सकते हैं। देश की हालत जब आज हम देखते हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि धीरे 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 एजुकेशन आम लोगों की पहुंच से दूर होता जा रहा है। अब आप ये देखिए कि जिस डिप्राइव बैकग्राउंड के गरीब बच्चों के लिए आप हॉस्टल बना रहे हैं, उस पे ही अगर 18% का जीएसटी लगा देंगे तो इसका मतलब ये है गरीब, गरीबी जो है बचाने के नाम पे बड़ा-बड़ा पोस्टर लगा दिया और गरीब को फिर से और गरीब बना दिया। तो हम नीतियों को इस तरीके से बनाएं कि उसमें हमारी नीयत साफ होनी चाहिए। और मैं इसलिए नहीं कि यहाँ पे जो है मुख्यमंत्री जी बैठे हुए हैं और हमारी पार्टी से हैं, एक संयोग की बात यह है कि विधानसभा अध्यक्ष जी और मुख्यमंत्री जी दोनों को मैं तब से जानता हूं जब से मैं भारतीय राष्ट्रीय congress का सदस्य नहीं था। तो इनके सामने मैं कह रहा हूं कि ना सिर्फ यह जो युवा संकल्प के माध्यम से आपके सामने नवीन युवा नीति प्रस्तुत की जा रही है, इनकी नीति साफ है, बल्कि इनकी नीयत भी साफ है। इसके लिए मैं इनको बहुत बहुत कोटि कोटि जो है धन्यवाद करता हूं, इनको बधाई देता हूं। और आप जो नौजवान साथी हैं, क्योंकि और स्पीकर हैं, उनको अपनी बात रखनी है और मेरे साथ मर्यादा ये है कि मुझे राजनीतिक बात नहीं करनी है, तो मैं आपसे एक सीधी सीधी बात, दिल की बात करके जो है मैं अपनी बात को ख़त्म करूंगा। जैसा कि हमने आपको कहा कि नौजवान का मतलब होता है हर चीज़ को ज़्यादा महसूस करना। हम इश्क भी ज़्यादा करते हैं, हमको गुस्सा भी ज़्यादा आता है, हमको भूख भी ज़्यादा लगती है, हम सोते भी ज़्यादा हैं, गाना पसंद आ जाए तो हम गाने भी ज़्यादा सुनते हैं, और फिर सिर्फ भारत का गाना नहीं सुनते हैं, कोरियन गाना भी आजकल जेनजी लोग सुन रहा है, है कि नहीं है? हंस रही हैं जो है महिलाएं। तो हम सब कुछ ज़्यादा करते हैं। ज़्यादा करने में कोई बुराई नहीं है, ज़्यादा हमको करना चाहिए। लेकिन जैसे बरसात को आपने देखा है, खूब बरसात होती है और जैसे गर्मी जब होती है तो आप गर्मी से परेशान रहते हैं। पहली बारिश जब होती है आषाढ़ की तो बड़ा मज़ा आता है, लेकिन फिर सावन में लगातार बारिश हो तो दिल परेशान हो जाता है। पानी बहुत बरसता है और वो बह करके चला जाता है। हमारे जीवन में एक ठहराव की भी ज़रूरत होनी चाहिए। जो पानी बरसा है उसका एक हिस्सा ठहर जाना चाहिए हमारी ज़िंदगी में। तो मैं अपने नौजवान दोस्तों से यही कहना चाहता हूँ कि खूब एहसास कीजिए और पूरी ज़िंदगी जीजिए, खुल के ज़िंदगी जीजिए, क्योंकि आज़ाद देश में आज़ाद नागरिक होने का मतलब यही है कि हम अपने पसंद का खाना खाएंगे, अपने पसंद के कपड़े पहनेंगे, अपने पसंद के इंसान से प्रेम करेंगे, जिससे प्रेम करेंगे उससे शादी करेंगे। शादी में अगर लगने लगा कि बर्बादी है तो खुशी खुशी जो है उससे टाटा बाय बाय कह करके आगे बढ़ जाएंगे। जिंदगी को खुल करके जीने का जो आपका अधिकार है, उस अधिकार के साथ आप रहिए। लेकिन एक बात को याद रखिएगा कि देश कोई केक नहीं है कि हम जोमेटो पे इसको ऑर्डर कर लेंगे। जे देश बनाने में दशकों लगता है, सालों लगता है, और लोगों ने अपनी जिंदगियों की कुर्बानियां दी है। जिस उम्र में आप प्रेम कर रहे हैं और आपको प्रेम करने में मजा आ रहा है, उसी तेईस साल की उम्र में एक नौजवान हंसते हंसते फांसी के फंदे पे झूम गया था, जिसका नाम शहीद आजम भगत सिंह था।
उसी उम्र में जब आप प्रेम कर रहे हैं, वैलेंटाइन डे मना रहे हैं, अपने इश्क के गाने गा रहे हैं, ये वो कहते हैं ना इश्क वाला लव, उसी उम्र में कुछ लोग जेलों में बंद हैं आपके हक और अधिकार के लिए। जब आप अपनी जिंदगी को जीने की ख्वाहिशों को प्रस्तुत कर रहे होते हैं, तभी कोई आपके संवैधानिक अधिकार के लिए लड़ रहा होता है, कोई लाठियां खा रहा होता है, कोई जेलों में बंद होता है। तो मैं बस यही कहना चाहता हूं कि युवा होना हमारा अधिकार है, युवा की तरह महसूस करना और एहसास करना हमारा अधिकार है। आज़ाद देश में आज़ाद नागरिक की तरह आज़ादी से ज़िंदगी जीने का हमारा अधिकार है, लेकिन इस आज़ादी को बचाना भी हमारी जिम्मेवारी है। और इस आज़ादी को अगर आप बचाना चाहते हैं तो जैसे हमारे माँ बाप ने हमको घर बना करके दिया है, हम उसको साफ करते हैं, उसमें पेंटिंग करते हैं, उसको साफ सुथरा रखते हैं। जैसे हमारे माँ बाप ने, हमारे बाप दादा ने आम का पेड़ लगा करके दिया है, हम उसका फल खाते हैं। तो आखिरी बात हम आपसे यही कहना चाहेंगे, आज़ाद देश में आज़ादी से ज़िंदगी जिए, लेकिन इस बात को एहसास रखिएगा कि आज़ादी ऐसे नहीं मिली है। इस आज़ादी को बचाना और उस आज़ादी पे जब भी कोई आँच आए तो खुल करके डट करके उसके सामने खड़ा हो जाना भी नौजवान होना होता है। इसी आशा और उम्मीद के साथ यह जो नई नवीन युवा नीति है, इस नीति से राजस्थान के युवाओं का सर्वांगीण विकास होगा और राजस्थान एक बार फिर से देश में पहला राज्य बन करके दूसरे राज्यों के लिए भी प्रेरणा का काम करेगा, प्रेरणा का स्रोत बनेगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप तमाम लोगों को शुक्रिया अदा कहते हुए और आदरणीय मंच को आभार व्यक्त करते हुए अपनी बात को खत्म करूंगा। शुक्रिया। इनकलाब जिंदाबाद। जय हिंद, जय राजस्थान।